आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Struthio camelus is equal to dash, Ichthyophis is equal to amphibian. यहाँ पे पूछा गया है कि जो लिंकिंग है वो in the form of phylum क्या होगा। तो Struthio camelus का मतलब होता है जो कि कैमल होते हैं, और Ichthyophis जो है ये एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो कि ब्लाइंड होता है और साथ ही साथ ये लिम्बलेस होता है। और इसका क्लासिफिकेशन अंडर द एम्फीबिया क्यों किया जाता है, क्योंकि ये क्या होता है कि बोथ द लैंड और वाटर इन्वेड कर सकते हैं और इनको रहने के लिए जो सबसे सुइटेबल होता है वो होता है बरो फॉर्मेशन। और बरो यानी कि जो सॉयल में ये लोग मिट्टी खोदते हैं और उसके अंदर क्या होता है कि ये लोग घुस जाते हैं, जो कि बरो हिसाब से पाया जाता है। और ये जो Ichthyophis होते हैं ये बेसिकली रिजेंबल करते हैं स्नेक लाइक स्ट्रक्चर को, लेकिन फिर भी इनका जो मैक्सिमम कैटेगराइजेशन रहता है या फिर कैरेक्टर्स रहता है वो होता है एम्फीबिया का, इसलिए इसको एम्फीबिया के अंदर क्लासीफाई किया जाता है। वहीं पे अगर हम लोग कैमल का बात करें तो कैमल का जो यहाँ पे कैरेक्टर्स रहते हैं वो एकदम से टोटली मैमलियन कैरेक्टर्स को फॉलो करते हैं, इसलिए जो यहाँ पे क्लास होता है वो हो जाता है यहाँ पे मैमल्स का, जो कि यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। वहीं अगर हम लोग यहाँ पे कैरेक्टर्स देखें तो क्या होता है कि कैमल में मैमल के कैरेक्टर हिसाब से मैमरी ग्लैंड पाया जाता है। फिर इनका जो बर्थ होता है वो डायरेक्ट बर्थ होता है टू द ऑफस्प्रिंग, एक प्रोडक्शन नहीं होता है। और साथ में इनके बॉडी में हेयर्स जो है वो पाए जाते हैं, जिससे कि ये टोटली मैमेलियन कैरेक्टर शो करते हैं। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पे करेक्ट फॉर्म ऑफ आंसर हो जाएगा मैमल्स, और उसी को हम यहाँ पे नोट कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।